हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एक और नई वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे Haryana Kaushal Rojgar में जिसने भी वन टाइम registration है अपना कंप्लीट कर लिया है और जो जो 28 प्रकार की पोस्ट निकली हैं उन पोस्टों को किस प्रकार से अप्लाई करें वन टाइम registration करने के बाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आप सभी को कैंडिडेट registration and login पे क्लिक कर लेना है। फिर आपको enter your family ID PPID, यहाँ पे आपको फैमिली आईडी इंटर कर देनी है। फैमिली आईडी इंटर करने के बाद आपको डिस्प्ले मेंबर पे क्लिक कर देना। डिस्प्ले मेंबर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना सेलेक्ट मेंबर नेम आपको कर लेना है। यहाँ पे शो कर देगा, जितने भी फैमिली आईडी में आपके मेंबर हैं वो सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो आपको जिसका भी फार्म भर रहे हैं उसका नाम आपको सिलेक्ट कर देना है और फिर गेट वेरीफाई ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो आपने फैमिली आईडी में जो नंबर दे रखा है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आपको दर्ज कर देना है। बाद वेरीफाई ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करने के बाद लॉगिन का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना। लॉगिन का ऑप्शन आते ही जो आपने जो वन टाइम registration complete किया था उसका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आपको दिखाई देगा। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप और सेकंड स्टेप और थर्ड स्टेप और फोर्थ स्टेप ये तो आपने कंप्लीट कर लिए हैं। वन टाइम registration जिसने कंप्लीट कर लिया उसके चारों स्टेप कंप्लीट हो जाते हैं। फिर आपको जाना है post apply करने के लिए आपको पाँचवें स्टेप में। पाँचवें स्टेप में जाने के बाद आपको यहाँ पे इस प्रकार से आपको स्क्रॉल कर लेना है। जो 28 प्रकार की वैकेंसी हैं वो आपको दिखाई दे जाएंगी। यहाँ पे messenger matric to deliver message to official, ये पाँच तारीख से स्टार्ट हुई हैं। चार प्रकार की वैकेंसी जैसे कि वन टू थ्री फोर, ये चारों जो पाँच सभी पाँच तारीख को निकली हैं और चौदह तारीख इनकी लास्ट डेट रहेगी। चौदह तारीख तो देखो जो चौबीस प्रकार की निकली थी उनकी भी चौदह तारीख ही लास्ट डेट है, लेकिन वो तीन तारीख को निकल चुकी थी, शुरू हो चुकी थी। ठीक है, तो आप सभी को यहाँ पे आके अपना जो post apply का ऑप्शन है, जैसे कि जो फर्स्ट में जो मल्टीटास्किंग ऑफिस वर्कर है, इसमें मैसेंजर का काम है, तो यहाँ पे आप आते ही अप्लाई now का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे ये, तो यहाँ से आपको अप्लाई करना है। ये यहाँ से आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई का आइकन दिखाई दे रहा है, अप्लाई का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद कॉन्ग्रेचुलेसन अप्लाई सक्सेसफुली, आपकी post apply हो चुकी है। तो ये जो पोस्ट जो अप्लाई होती हैं, जो ऐड होती हैं, ये कहाँ पे जाके शो होंगी, दिखाई देंगी, तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देना है। सबसे जो लास्ट में दिखाई देंगी वो आप, आपकी अप्लाई पोस्ट दिखाई देंगी। ये आपकी जो एडवर्टाइजमेंट की डेट है, इस ये एडवर्टाइजमेंट डेट है, ये अप्लाई करने की डेट नहीं है। जो पिछली वीडियो में मैंने बोल दिया था कि अप्लाई इस डेट को किया है, तो अप्लाई की डेट नहीं है, ये एडवर्टाइजमेंट डेट है, ठीक है। रिजाइनेशन आपका यहाँ पे दिखाई देगा और इनमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे आपकी शो हो जाएगी। तो आपको इस प्रकार से अपना जो वन टाइम registration करने के बाद आपको post apply कर लेना है इसी प्रकार से, तो आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।